आपको शायद जानकारी होगी, आज से एक साल पहले Reliance का शेयर नीचे टूट रहा था। बड़े बड़े एक्सपर्ट्स, जी हाँ दिग्गज एक्सपर्ट्स कहा करते थे, Reliance का भविष्य तो खत्म हो चला है, कोई फ्यूचर नहीं है Reliance का। लेकिन दोस्तों, तब भी मैंने अपने क्लाइंट्स से निवेदन किया था कि धीरूभाई अंबानी का और मुकेश अंबानी साहिब का एकमात्र मकसद क्या है। दरअसल धीरूभाई अंबानी साहिब ने प्रेरणा प्राप्त करी है आचार्य चाणक्य से। आचार्य चाणक्य ने आज से ढाई हजार वर्षों पहले अर्थशास्त्र में लिखा था कि आपके साथ जो धंधा करते हैं, यदि उनको मुनाफा आपने सुनिश्चित कर दिया तो आपका मुनाफा पक्के से होगा। तो इसी आचार्य चाणक्य के सिद्धांत पर काम करते हैं मुकेश भाई। उनका हमेशा प्रयास यह रहता है कि Reliance में जिस व्यक्ति ने निवेश किया है उसका मुनाफा होना चाहिए। यही कारण है दोस्तों कि आज आप देख लीजिए, Reliance ने न्यूनतम स्तर से लगभग तीस परसेंट का मुनाफा दे दिया है। और हमारा नहीं महोदय, हमारा नहीं, Morgan Stanley का कहना है कि Reliance का शेयर बत्तीस सौ के पार हो सकता है, पैंतीस सौ हो सकता है। Reliance के मार्केट कैप में सौ बिलियन डॉलर की एडिशन हो सकती है। तो Morgan Stanley से पूछा गया कि जनाब कारण तो बता दीजिए, तो उनका कहना है कि Reliance ने अब अपने फोन के बिल बढ़ाना चालू कर दिए हैं। Reliance रिटेल का कारोबार है, साथ में Reliance new energy, semiconductor, battery manufacturing, green energy, compressed biogas में जो Reliance काम कर रही है उससे भी इनका मार्केट कैप बढ़ेगा। तो दोस्तों, आचार्य चाणक्य का जो सिद्धांत है उस पर जब तक Reliance अमल करता रहेगा तब तक Reliance के शेयर होल्डर्स का मुनाफा बनता रहेगा, वो भी विदाउट एनी टेंशन। तो Reliance में अभी तो खरीदारी के मौके नहीं हैं, लेकिन जब चार्ट पर Mahalaksmi ji अपने साक्षात और सजीव रूप में आदेश देंगी तो मैं अपने क्लाइंट्स के समक्ष Reliance निश्चित रूप से पक्का जानिए रिकमेंड करूंगा। अब आपका दोस्तों कहना होगा कि देवेश यार, हमें भी Reliance में निवेश करना है, भारत की प्रगति से मुनाफा कमाना है। तो आदरणीय महाराज, आपकी सेवा कर पाना मेरा परम सौभाग्य होगा। आप बस इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाने का कष्ट उठा लीजिएगा महाराज।